शाहबानो नाम की एक औरत थी, सॉरी महिला थी, सिक्सटी टू ईयर्स उसकी एज थी। उसके जो शौहर जानी थे उन्होंने क्या किया भाई, एक दिन किसी बात पे नाराज हुए होंगे और उसे तीन बार तलाक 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 बोल दिया। अब मोदी जी तो थे नहीं उस टाइम पर और ना ही ट्रिपल तलाक वाला बिल आया था। बेचारी बासठ साल की महिला जो थी वो सड़कों पे आ गई, अब कहां जाए? तो वो चली गई सुप्रीम कोर्ट। कोर्ट जाके उसने बोला कि भाई मिलॉर्ड, मैं बुढ़ापे में कहां जाऊंगी भाई, मुझे मेरे शौहर से मुआवजा दिलवाओ, गुजारा भत्ता। जज ने कहा बात तो ठीक कह रही हो भाई। वो महिला कोर्ट में केस जीत गई। जज साहब ने कहा भैया तुमको इसको जो भी है गुजारा भत्ता देना पड़ेगा। उधर फैसला आया, इधर सड़कों पे पत्थरबाज चले आए, जो भटके हुए नौजवान होते हैं और जो लाल दाढ़ी वाले मुल्ला मौलाना मौलवी होते हैं, इनका इस्लाम खतरे में आ गया। अब भाई करें तो करें क्या? उसी टाइम भारत में जो प्रधानमंत्री थे वो थे इंडिया के चार्ल्स बबेज, जो कंप्यूटर लेकर आए थे, नहीं समझे? इंडिया के न्यूटन, जिन्होंने एक लॉ दिया था कि जब बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है, जब सिखों को ऐसे गले में टायर डाल के जलाया जा रहा था, है ना, यहां दिल्ली में। तो उन न्यूटन ने क्या किया, वो सेकुलरिज्म के पुजारी थे और जुडिशरी का भी पूरा सम्मान करते थे जितना उनकी मम्मी करती थी। उन्होंने क्या किया, मिलोड का वो फैसला ही पलट दिया संसद में एक प्रस्ताव लाके, ठीक। अब फैसला पलट दिया, पर जो भारत में लोग थे वो तो भाई देख रहे थे, ऑब्जर्व कर रहे थे, लोग बातें करने लगे, चर्चाओं का माहौल गर्म हो गया, लोग कहने लगे इंदिरा के लौंडे ने ठीक ना करीजे। अब इनने कहा हो ये तो ब्लंडर हो गया, क्या करें। अब वो हिंदू मुस्लिम की राजनीति तो करते नहीं थे, अपीसमेंट को इन्होंने कैपिटल लेटर्स में नो मींस नो कह रखा था, जैसे पूरी कांग्रेस ने पिछले सत्तर सालों तक कह रखा है। उन्होंने क्या कहा कि यार अब तो बैलेंस करना पड़ेगा, तो बैलेंस कैसे करें, तो उसके लिए राम मंदिर का ताला खुलवा दो, हिंदू खुश हो जाएंगे। अब जब ताला खुला तो उसके बाद कई हिंदुओं को पता लगा कि हमारे राम जी ताले के अंदर हैं, ठीक। तो एक आंदोलन चलने लगा। उसी समय देश में भैया रामायण नाम का एक धारावाहिक आने लगा, जो अभी आप लोगों ने लॉकडाउन में भी देखा था, जिसके चलाने पे कई पत्तलकारों के मतलब मरोड़ उठने लगी थी कि किसको जरूरत है रामायण देखने की इस कोरोना काल में। आप लोगों ने देखा होगा जो स्क्रीन काली करता है वो भी कुछ रो रहा था, ठीक। अब टीवी पे रामायण आने लगी। अब हो गया एक ब्लंडर। ब्लंडर क्या हुआ कि जो सेकुलरिज्म है वो फिर डिसबैलेंस हो गया, टू इज टू वन का रेशियो हो गया। तो फिर क्या हुआ, doordarshan पे एक सीरियल चालू हुआ द sword of Tipu Sultan. इसके बनाने वाले का नाम था संजय खान, और ये पूरा सीरियल बनाया गया था एक भगवान गिदवनी करके कोई, मतलब पता नहीं अब क्या कहेंगे उसको, राइटर कहेंगे, फिक्शनल राइटर कहेंगे, जो भी था, मतलब उसने किताब लिखी, किताब का नाम भी यही था द sword of Tipu Sultan. उस किताब के बेसिस पे सीरियल बना। अब वो किताब मैंने मंगाई देखने के लिए कि भैया क्या थी, मां कसम एक बार कुछ देख के मैं हिल गया। किताब पे ऐसे लिख रखा था फुल टू हवाबाजी, मतलब कि this book has been written by a research of thirteen years done in UK, Portugal, Turkey, India, अलाना फलाना, पता ना हेनते नहीं इतने देश। और रियलिटी में क्या था कि उस किताब में उन्होंने ये लिखा है कि जिसका टीपू से कोई रिलेशन ही नहीं है, मतलब जो टीपू के बारे में बताया है ओरिजिनल सोर्सेज ठीक उसका कॉन्ट्ररी बताते हैं। अभी सीरियल को बनाने के लिए संजय खान को जेम ऑफ इंडिया का अवार्ड भी मिला, और जो भगवान गिदवनी ने उसने तो बंदा इतना मक्कार था कि अपनी उस पर डिस्क्लेमर भी नहीं डाला कि भैया ये मैं झूठ लिख रहा हूं, इसे अपनी मतलब फैंटेसी के लिए लिखा है, इसे वैसे ही पढ़ना, ठीक।
अब Tipu sword of Sultan, the sword of Tipu Sultan जो था, तो टीपू की तलवार आप लोगों ने कई बार सुना होगा, बड़ी फेमस है। उस तलवार पे कुछ लिखा हुआ था, मैं आपको ना कोट करता हूं, आप उसको कोट को सुनो और पढ़ो भी, ठीक। उस पे क्या लिखा है ये सुनो। This my victorious sword is for the destruction of Hindus, victory to Allah, he is the only saviour, O Allah help us against Hindus who refuse to embrace Islam. अब सोचिए, जिस टीपू की तलवार पे ये लिखा था उस टीपू के नाम पे सीरियल चल रहा है द sword of Tipu Sultan, किस doordarshan पे, जिसका मोटो क्या है, सत्यम शिवम सुंदरम। मतलब आयरनी जो है ना वो चार बार डूब के मर जाए, ठीक। पर उस टाइम पे भी कुछ लोग जिंदा थे जो झूठ नहीं सह पाते थे और सत्य के लिए सही में ही कुछ करना चाहते थे। हाँ, उन लोगों के पास उस टाइम मतलब आज की तरह हमारी तरह social media नहीं था कि वो हैशटैग करा के अपना जाके सो जाएं मस्त हर इंसिडेंस पे। वो लोग चले गए सुप्रीम कोर्ट, 500 लोगों ने एक पेटिशन साइन की, सुप्रीम कोर्ट में चले गए कि ये जो सीरियल है ये तो डेलिबरेट डिस्टॉर्शन और फैब्रिकेशन ऑफ ट्रूथ है, आप इसे कैसे दिखा सकते हैं पूरी जनता को। सुप्रीम कोर्ट ने वो जो रिट पेटिशन थी वो खारिज कर दी। इसी बीच 26 दिसंबर 1989 को चार लोगों ने बॉम्बे हाई कोर्ट में एक पेटिशन फाइल की। उन चार लोगों के मैं आपको नाम बताता हूं, doctor Ravindra Ramdas, R G Menon, Shri PC Raja, Shri Ravi Varma. इस पेटिशन में इन लोगों ने पांच जनों को रिस्पोंडेंट बनाया। उन रिस्पोंडेंट के नाम सुनो, secretary information and broadcasting ministry, the director of Doordarshan, union of India, P Upendra honourable minister of information and broadcasting और पांचवें के आर मलकनी। पेटिशन को जो सुनने वाले जज साहब थे उनका नाम था एस सी प्रताप और ए वी सावंत। दोनों जज साहब लोगों ने दोनों पार्टी को सुना, उधर से संजय खान को, इधर से भाई इन चार पेटिशनरों को। इन पेटिशनरों ने प्रूफ कर दिया टीपू के जो क्राइम्स थे, क्रुएलिटीज थी और जो उसकी ट्रेचरस एक्टिविटीज थी। वहां बहुत सारे बॉम्बे हाई कोर्ट में पॉइंट्स प्रूफ किए, जिसमें से मैं कुछ पॉइंट्स आपको बताता हूं। पहला पॉइंट ये बताया गया कि टीपू की जो प्रोविंस थी और जितने डिस्ट्रिक्ट्स थे सबका जो चीफ था वो मुसलमान था। दूसरा ये प्रूफ किया गया कि उसके जितने भी ऑर्डर्स थे, कमांड्स थी, वो सारी की सारी बेसिकली इस्लामिक ट्रायोलॉजी और बहुत ज्यादा स्पेसिफिकली कहें तो कुरान से इंस्पिरेशन ड्रॉ करती थी, जैसे काफिरों को मारो और इनसे लड़ो, कुफ्र खत्म होने तक लड़ो। उसके बाद उन लोगों ने बता दिया कि भाई टीपू ने 8000 मंदिर मालाबार एरिया में तोड़े। उन लोगों ने यह प्रूफ कर दिया कि उसने भाई इतने सारे जगहों के नाम चेंज किए। वो केरला में जो लड़ाई लड़ रहा था उसे वो जिहाद मानता था। He was on mission to humiliate Hindus and glorify Islam. उसकी जो आर्मी थी वो दो थी, एक थी अहमदीज और दूसरे थे उसुद इल्लई। ठीक, उसुद इल्लई में कौन थे? जो कन्वर्टेड हिंदूज थे और बाकी सारे जो थे वो अहमदीज में होते थे। ये सब पॉइंट्स प्रूफ कर दिए गए। ये सब प्रूफ करने के साथ साथ जो इन लोगों ने सोर्सेस दिए उसकी ऑथेंटिसिटी और सिग्निफिकेंस को भी कोर्ट ने माना कि हाँ भैया ये सच है। उसके बाद कोर्ट ने जो कहा वो मैं आपको कोट करता हूं। The writ has been dismissed because the scope and power of judicial review by the High Court were limited by the tests and parameters already laid by Supreme Court. इसके ठीक बाद उन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में जुडिशियल रिव्यू के लिए डाला। सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्बल जजमेंट दिया कि भाई जो doordarshan है अपना सीरियल कंटिन्यू करे, कोई समस्या नहीं है, चलाओ।
और केस क्लोज। अब सोचिए कल को कोई सेकुलर प्रोग्रेसिव झूठा मक्कार पगलेट जो भी आप इनको कहते हो, अगर सीरियल बनाने लगे जिसमें वो औरंगज़ेब को, नादिर शाह को, अलाउद्दीन खिलजी को ग्लोरीफाई करने लगे, अच्छा अच्छा गुडी गुडी बॉय बताने लगे, तो उस चीज को भैया ये जो लैंडमार्क जजमेंट है उसे फ्यूचर में साइट भी किया जा सकता है और उसको लीगल सैंक्शन भी मिलेगा। आप सोचिए हो क्या रहा है। ये था टीपू सुल्तान या शैतान का दूसरा पार्ट। अपने दोस्तों को ये वीडियो दिखाओ, फैमिली वालों को दिखाओ, आपका भी कुछ कर्तव्य बनता है। तब तक मिलते हैं बहुत जल्दी टीपू सुल्तान या शैतान के तीसरे पार्ट के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम।